Hello students, welcome to Xpress Study. आज हम करेंगे एक्सरसाइज 5.3 का क्वेश्चन नंबर 5। स्टार्ट करते हैं। The first term of an AP is 5, the last term is 45 and sum is 400। Find the number of terms and common difference. हमें क्या फाइंड आउट करना है? Number of terms and common difference. ऐसा ही हमने सेम क्वेश्चन थर्ड के पार्ट में किया है। देखिए उसमें हमारे पास फर्स्ट टर्म गिवन थी, लास्ट टर्म गिवन थी और सम गिवन था। सोल्यूशन स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट टर्म आपके पास, फर्स्ट टर्म को क्या बोला जाता है? ए आपके पास कितना है? 5 and last term a n या इसको एल भी बोला जाता है, इक्वल टू 45। सम कितना गिवन है हमारे पास? 400। कितना गिवन है आपके पास? 400। देखिए ए एन इक्वल टू आपके पास क्या गिवन है? 45। ए एन का फॉर्मूला लगाइए, a plus n minus 1 multiply d equal to 45। Values रखिए, ए की वैल्यू आपके पास कितनी गिवन है? 5 plus n minus 1 multiply d equal to 45, n minus 1 multiply d equal to 45 minus 5, n minus 1 multiply d equal to 40। देखिए बच्चों, a n equal to 45 था, हमने ए एन का फॉर्मूला लगाया, जहाँ पर हमें वैल्यू थी हमने उसको सॉल्व किया। अब हमारे पास इसकी वैल्यू नहीं है, इसको एज it is, इसको इक्वेशन हम स्टार नाम दे देते हैं। ये लो, क्लियर। अब देखिए आपके पास क्या गिवन है? S n equal to 400। S n का formula n by 2 2a plus n minus 1 multiply d equal to 400। देखिए n की वैल्यू हमें फाइंड आउट करनी है। a हमारे पास कितना गिवन है? 5, सॉरी कितना गिवन है a हमारे पास? 5 plus n minus 1 multiply d। देखिए n minus 1 multiply d की वैल्यू कितनी है? 40। तो यहाँ पर इस पूरे की वैल्यू हम क्या लिख सकते हैं? 40। क्लियर, इक्वल टू 400। इसलिए हमने इसको एज it is छोड़ दिया था, इसको हमने क्या कर लिया, वैल्यू 45 निकली इसकी। n by 2 यहाँ पर कितना हुआ? 10 प्लस 40 400। n by 2, देखिए 2 मल्टीप्लाई में है आपके पास, ये 50 आप डिवाइड भी कर सकते हो, 25 इक्वल टू 400। आप 2 को उस साइड भी लेके जा सकते थे मल्टीप्लाई में, तब भी आपके पास सिंपल हो जाता। अगर आपने ऐसे कटिंग कर ली, 10 और 40 50, 2 से डिवाइड किया कितना आ गया? 25 n equal to 400। n equal to 400 divide by 5। अगर आपको डायरेक्ट टेबल पे नहीं आता कट करना, आप छोटे टेबल से कट करिए। 5 5 जा 5 8 जा 5 1 जा 5, 8 से 5 किए 3, सॉरी 8 से 3 और कितना आ गया 6। एन की वैल्यू कितनी आ गई 16। नंबर ऑफ टर्म्स हमारे पास कितनी आ गई 16। हमें नंबर ऑफ टर्म्स तो फाइंड आउट कर ली, अब हमने क्या करना है कॉमन डिफरेंस। देखिए n equal to 16, using this value in equation number star, equation star में पुट करिए 16 माइनस 1, पहले आप इक्वेशन लिखिए n minus 1, n minus 1 multiply d, n minus 1 multiply d equal to 40। N की वैल्यू कितनी है आपके पास 16 minus 1 multiply d equal to 40, 15d equal to 40, d equal to 40 divide by 5 15, 5 3 जा 5 8 जा, d की वैल्यू कितनी आई आपके पास 8/3। अब दोबारा रिपीट करते हैं, फर्स्ट टर्म आपके पास कितनी है 5 और आपके पास लास्ट टर्म गिवन है आपको 45। SN आपको कितना गिवन है 400। हमने AN का फॉर्मूला खोला और हमने क्या किया, AN का फॉर्मूला खोला, कितना आया a plus n minus 1 multiply d। यहाँ से हमारे पास इक्वेशन बन गई। इस इक्वेशन का हमने इस इक्वेशन में यूज़ किया SN में। SN आपके पास 400 थी, SN का formula n by 2 2a plus n minus 1 multiply d equal to 400। N by 2, a की वैल्यू क्या थी 5 plus n minus 1 multiply d equal to 40, 40 10 में 40 को ऐड किया कितना हुआ 50। कटिंग की हमारे पास n की वैल्यू आ गई, n की वैल्यू को हमने स्टार में यूज़ किया तो हमारे पास d की वैल्यू आ गई। तो आप नीचे मेंशन कर दिया करो number of term equal to 16, common difference equal to 8/3। ये था आपका क्वेश्चन नंबर 5।